नमस्ते, मैं आप सबकी वेल विशर्स सोमा पाठक। आज आप लोगों को क्रिस्टल ब्रेसलेट्स यूज़ कैसे करते हैं या यूज़ करने से पहले हमें क्या करना चाहिए और रेगुलर बेसिस पे हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में जानकारी दूंगी। As I am a numerologist also, तो Crystals जब क्लाइंट्स को क्रिस्टल रेमेडीज़ दिया जाता है उसके बाद क्रिस्टल उनके हाथों में जब आता है वो पहनने से पहले कुछ प्रोसेस फॉलो करना ज़रूरी होता है, क्योंकि वो Crystals एक तो मैन्युफैक्चरिंग वहाँ से आकर किसी के थ्रू, फिर डिलीवरी बॉयज़ के थ्रू, फिर रास्ते में इतना जगह होते हुए जब हमारे पास या क्लाइंट के पास पहुँचता है तो उसमें बहुत सारा नेगेटिविटी एक्यूमुलेट हो जाता है। इसीलिए कहा जाता है कि क्रिस्टल ब्रेसलेट्स या कोई भी क्रिस्टल आप किसी भी फॉर्म में यूज़ करें, उसको यूज़ करने से पहले उसको Process करना चाहिए। Process करना मतलब उसे नेगेटिविटी फ्री करना चाहिए। और हम उसे कैसे कर सकते हैं, आइए इसी के बारे में आज बात करते हैं। तो सबसे पहले जब भी हमें Crystals मिलेंगे, आ, कुछ Crystals होते हैं जो वाटर फ्रेंडली नहीं होते हैं, जैसे लैपिस लज़ुली है, सेलेनाइट है, और किसी एक अलग वीडियो में मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी कौन-कौन से Crystals को वाटर, हाँ ब्लैक टूरमलाइन है, इनको वाटर पानी में नहीं डालना चाहिए, डालने से ये ख़राब हो सकते हैं। <clears throat> Sorry. तो जो Crystals क्रिस्टल ब्रेसलेट्स हमें मिलते हैं वो क्रिस्टल ब्रेसलेट्स को या कोई भी Crystals को सबसे पहले हमें जो वाटर फ्रेंडली है उनके बारे में बता रही हूँ मैं। उन Crystals को सबसे पहले रॉक सॉल्ट या सेंधा नमक जिसे कहते हैं, या अगर सेंधा नमक आपके घर में ना हो तो आप कॉमन सॉल्ट जो हम रेगुलर खाने में यूज़ करते हैं उसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमें सबसे पहले एक कांच के कटोरे कटोरे में हो या ग्लास में हो, कांच का होना चाहिए वेसल, उसमें पानी डाल के और उसमें थोड़ा सा एक चम्मच या दो चम्मच आपका क्वांटिटी रिक्वायरमेंट जैसा होगा, जितने सारे ब्रेसलेट्स आप एक जगह में डाल रहे हैं उस हिसाब से आप आ, पानी में सेंधा नमक डालिए या कॉमन सॉल्ट डालिए और फिर पानी को थोड़ा सा घोल के अब उस पानी में ये क्रिस्टल ब्रेसलेट्स को आपको डुबो के रखना है at least five to six hours. पूरा रात रहे तो बहुत अच्छा है। और फिर पाँच छः घंटे के बाद या सुबह उठ के आप ये Crystals को अच्छे से बहते हुए पानी में, मतलब टैप वाटर में, आप नीचे टैप वाटर के नीचे अच्छे से हल्के हल्के हाथों से रब करके ब्रेसलेट्स को या Crystals को धो लीजिएगा। जैसे हम महादेव को, शिवलिंग को हम बहुत प्यार से, केयर से नहलाते हैं, वैसे ही अगर उस वैसा फीलिंग आप रख सके तो बहुत अच्छा होगा। तो वो Crystals को आप बहुत अच्छे से केयरफुली रनिंग वाटर टैप के नीचे हाथों में रखिए, अच्छे से धो लीजिए। तीन मिनट तक वो फ्लैशिंग वाटर उसके ऊपर गिरना चाहिए ताकि वो क्लियर हो जाए। <clears throat> Sorry, इस इसके बाद आपको क्या करना है, उसको अच्छे से हल्के हाथों से किस, किसी सूखे कपड़े से आप पोंछ लीजिए और फिर कुछ देर तक दो तीन घंटा रख सके आप, जितना देर रख सकते हैं उतना ही अच्छा है। At least ten to fifteen minutes धूप में रखिए। धूप में रखने के बाद वहाँ से उठाकर आप तीन अगरबत्ती जली जल जलाइएगा। ये आप पूजा जहाँ करते हैं रेगुलर वहाँ भी कर सकते हैं या कहीं और भी किसी भी जगह पे आप कर सकते हैं, जगह मैटर नहीं करता है। आपको तीन अगरबत्ती जलाना है, साथ ही साथ आप दिया जलाएं या मोमबत्ती भी जला सकते हैं। और फिर इन Crystals को जो आपने धोकर पोंछ कर धूप में रख कर वहाँ से उठाया है उनको, उन Crystals को आप ये अगरबत्ती के धुएं के पास और कैंडल या दिया के पास रखिए कुछ देर। और अगर हो सके तो <coughs> सॉरी, अगर हो सके तो आप इसको सेज अगर आपके घर में अवेलेबल हो या कोई अदर जो दूसरे हर्ब्स मिलते हैं ऑनलाइन में वो भी यूज़ कर सकते हैं। नेचुरली जो कैजुअली हमारे घर में रहता है जैसे तेज पत्ता, धूना, गो गोगुल और Camphor होते हैं, इन सब का धुआं बनाकर भी आप ये सारे Crystals को वो धूप के अगरबत्ती, धूप मतलब अगरबत्ती के धुएं में और ये जो सेज या तेज पत्ता या धूना या गूगल जो है, इनका जो धुआं आपने बनाया है उसके ऊपर अच्छे से घुमा घुमा के Crystals को अच्छे से धुएं के ऊपर रखिए। इस इसी प्रोसेस को स्मजिंग भी कहते हैं। तो आप जितने अच्छे से हो सके इनको धुआं लगा के आप अपने पास रखिए। और फिर आपने जिन जिनके पास न्यूमरोलॉजी प्रेडिक्शन करवाया है, जिन्होंने आपको सजेस्ट किया था, उनसे कांटेक्ट कीजिए। अगर उनको उन्होंने रेकी सीखा है, रेकी क्रिस्टल क्रिस्टल एक्टिवेट करना उनको आता है सिंबल्स के थ्रू, तो उनसे आप ज़रूर Crystals को एक्टिवेट करवा लीजिए ताकि आपको बेस्ट बेनिफिट मिले। और अगर ना हो पाए तो कोई बात नहीं, आप आपके इष्ट इष्ट को, गुरु को, भगवान को, एंजल्स को साक्षी मानकर अपने हाथों में रखकर बहुत अच्छे से प्रे कीजिए, क्योंकि उस जब आप उन Crystals को पहनना स्टार्ट करेंगे तभी से वो आपके दोस्त बनेंगे, आपके लाइफ से हर एक प्रॉब्लम्स को दूर भगाएंगे और वो खुद बहुत अच्छे से आपका ख्याल रखेंगे वो Crystals. तो Crystals एक्चुअली क्रिस्टल ब्रेसलेट्स जो आप पहनने वाले हैं वो आपके लाइफ, वो आपके दोस्त होने के साथ साथ आपके लाइफ के हर एक प्रॉब्लम को दूर करेंगे, आपके लाइफ में पॉजिटिविटी लाएंगे, आपके लाइफ में बहुत अच्छे अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ लेके आएंगे। तो आप इनका बहुत अच्छे से ख्याल रखिएगा Crystals का, और बहुत, और ये बात ध्यान रखिएगा कि Crystals जो आपके लिए है सिर्फ वो आप ही के लिए है। ये Crystals किसी और मतलब एक्टिवेट करने के बाद किसी और को टच करने नहीं देना है। हाँ, ये आपको एवरी डे अगर कर सके तो बहुत अच्छा है, नहीं तो हफ्ते में एक बार या फिफ्टीन डेज़ में एक बार ये स्मजिंग वाला प्रोसेस ज़रूर कीजिएगा। और धूप में रखना, टेन टू फिफ्टीन मिनट्स धूप में रखिएगा। और आप मून लाइट में जो फुल मून डे होता है, full moon full moon night को आप इन Crystals को कुछ देर के लिए या तो रात भर भी रख सकते हैं, मून लाइट के नीचे रखिए तो भी ये बहुत अच्छे से चार्ज हो जाएंगे और आपको पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा मिलेगा। साथ ही साथ ये मैं एक्चुअली जो मेरे जो जो भी मेरे क्लाइंट्स होते हैं उनको मैं हमेशा बोलती हूँ कि नेगेटिविटी, ये Crystals हमारे बॉडी से नेगेटिविटीज़ को एब्जॉर्ब करते हैं, हमारे लाइफ से नेगेटिविटीज़ को एब्जॉर्ब करते हैं, इसीलिए इनका ख्याल रखना हमें बहुत ज़रूरी है। इस हिसाब से मैं खुद भी अपने सारे Crystals को एवरी डे जो पानी में धुल सकते हैं उनको पानी में, रनिंग वाटर में धोकर फिर अच्छे से पोंछ कर धूप में रखती हूँ, सनलाइट में। सनलाइट में रखने के बाद मैं वो जब पूजा करती हूँ, पूजा के टाइम धुआं, अगरबत्ती का धुआं, दिया का दिया या शाम को जब गोगल जलाते हैं या धूना जलाते हैं तो उसका जो धुआं होता है, स्मोक होता है, उसके चारों ये क्रिस्टल्स ब्रेसलेट्स को चारों ओर से धुआं खिलाना, ये सब मैं रेगुलर बेसिस पे ही करने की कोशिश करती हूँ। क्योंकि ये पूरा दिन जब हम पहने रहते हैं तो हमारे लाइफ से और हमारे सराउंडिंग्स से सभी तरह से ये नेगेटिविटी एब्जॉर्ब करती है, और वो नेगेटिविटी अगर इनके अंदर रह जाए तो फिर हमको पॉजिटिविटी कहाँ से मिलेगा।
सॉरी, इस हिसाब से मैं मुझे लगता है ये रेगुलर बेसिस में अगर हम इसकी नेगेटिविटी रिमूव करके पॉजिटिव एक्टिवेट करके रखें तो ये हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट दे सकता है। तो और भी कोई क्वेश्चंस हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। न्यूमरोलॉजी प्रेडिक्शन करवाना हो तो आप आ, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर है, आप ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं, बट ओनली मैसेज कीजिएगा। बात करना होगा तो मैं आपसे बात कर लूँगी बाद में। और साथ ही साथ ये भी बोलूँगी, Crystals तो हमारे लाइफ में पॉजिटिविटी लाती ही नहीं है, न्यूमरोलॉजी हमारे लाइफ को बैलेंस तो करती ही है, पर उससे भी ज़्यादा बेनिफिशियल है रेकी। जिन्होंने भी रेकी सीखा है और नियमित प्रैक्टिस करते हैं उनके लाइफ में किस कदर पॉजिटिविटी छाई रहती है वो आपको जितना भी मैं यहाँ से बोलूँ आपको समझ में नहीं आएगा। जिन्होंने सीखा है, आपके आसपास में अगर किसी ने सीखा है और रेगुलर बेसिस में प्रैक्टिस करते हैं, आप उनको देखिए तो फिर आपको पता चलेगा कि रेकी का जो पॉजिटिविटी है, जो बेनिफिट है, वो कितना ज़्यादा होता है। और अगर आप मेरे बातों पे विश्वास करते हैं तो मैं तो हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ कि जब भी कोई व्यक्ति दिल से रेकी सीखता है, योग्य रेकी गुरु के पास सीख कर अट्यूनमेंट लेकर नियमित प्रैक्टिस करता है या करती हैं, उनके लाइफ में पॉजिटिविटी हंड्रेड परसेंट होता ही है। क्योंकि उनके हाथों में अपने हेल्थ को, अपने लाइफ को कंट्रोल हील करने का एक मैजिकल पावर आ जाता है जो रेकी की ब्लेसिंग्स है। आज यही तक, नमस्ते।